कली, जिसका अर्थ है अंधकार का युग।
In the cycle.
सौर मंडल के चक्र में, पृथ्वी के चक्र में नहीं, सौर मंडल के चक्र में ये 25,920 साल में एक चक्र पूरा करता है। अब ऐसा है, हम जिस युग की बात कर रहे हैं वो सौर मंडल और उस महासूर्य के बीच की दूरी के कारण महत्वपूर्ण है जिसके चारों ओर सूर्य चक्कर लगा रहा है। ये जितनी दूर जाता है, यहाँ के प्राणियों की बुद्धिमत्ता उतनी ही कम होती जाती है। तो कलयुग एक ऐसा दौर है जब दूरी सबसे ज्यादा होती है। इस अधिकतम दूरी के कारण मानव बुद्धिमत्ता अपने सबसे निचले स्तर पर होती है और फिर जैसे जैसे ये करीब आने लगता है, कई तरह की चीजें करके। हमने अभी जिन चीजों के बारे में बात की उनमें से एक है ब्रह्मचर्य, यानी आप सिस्टम में उस तरह की ऊर्जा पैदा कर सकते हैं जो अगर आपके पास 10 मस्तिष्क हों तब भी वो उसे चला सकती है। अगर आपके पास 25 मस्तिष्क हों तो भी वो उसे चला सकती है। आप यहां बैठकर अपने आसपास बैठे 1000 मस्तिष्कों को चला सकते हैं। कुंडलिनी को ऊपर उठाकर और जरूरी ऊर्जा पैदा करके अपनी ऊर्जा को पूरी तीव्रता में लाकर आप चाहें तो 1000 मस्तिष्कों को ऊर्जा दे सकते हैं। इसमें इतनी ऊर्जा है। तो हमने कहा ये वो ऋषि हैं जिन्हें ऐसे लोगों के रूप में बताया जाता है जिनके पास 1000 हाथ, 10,000 हाथ थे।
People ten why they it
क्यों ऐसा इसलिए कहा जा रहा है क्योंकि 10,000 आदमी जो कर सकते थे वो एक आदमी कर रहा है। कई मायनों में आधुनिक तकनीक बस यही दर्शाती है।
in many you know, but
लेकिन आंतरिक तरीके से एक इंसान इस तरह हो सकता है कि उसकी बुद्धिमत्ता 1000 या 10,000 या 10 लाख लोगों को शामिल कर सके, क्योंकि सिस्टम के भीतर अधिक कुशल ऊर्जा पैदा करने का एक और तरीका है।
internalized can be way ten thousand people or a million another way
वैज्ञानिक इस पर गौर कर रहे हैं कि शरीर अपनी सामान्य स्थिति में कैसे ऊर्जा पैदा करता है, और वो कह रहे हैं अगर आपका मस्तिष्क थोड़ा बड़ा हो जाए तो आप इसे जरूरी ऊर्जा नहीं दे पाएंगे, लेकिन ऊर्जा पैदा करने के दूसरे तरीके हैं और आपको बड़े मस्तिष्क की जरूरत नहीं है, आपको ज्यादा न्यूरॉन्स की जरूरत नहीं है, आपको ज्यादा ऊर्जा की जरूरत है।
scientists how body condition, bigger brain, you don't need more energy.
अगर आपके पास ज्यादा ऊर्जा, ज्यादा परिष्कृत ऊर्जा होती तो आप देखते, देखिए अगर आपको इस हॉल को रोशन करना होता तो एक समय था जब हम 5000 वॉट के बल्ब इस्तेमाल कर रहे थे।
Energy. See, there was a time
आज आप 100 वॉट का हेलाइट इस्तेमाल करते हैं और यह रोशन है।
today light,
अब इस हॉल को हमारे एक साधक, वो इसे अमेरिका से हमारे पास भेज रहे हैं, वो बहुत शक्तिशाली एलईडी लैंप बनाते हैं।
this hall is to get is sending it
ये बल्ब 12 वोल्ट के हैं, ठीक है? 12 वोल्ट के बल्ब ये पूरे हॉल को रोशन करेंगे। बस पाँच साल पहले इसकी कल्पना नहीं की जा सकती थी। 12 वोल्ट के बल्ब से आप इतने बड़े हॉल को रोशन करने जा रहे हैं, पर हम ऐसा करने जा रहे हैं तो बहुत कम बिजली से हम चीजों को रोशन कर रहे हैं, क्योंकि जिस तरह से हम बिजली का इस्तेमाल करते हैं और जैसे ये काम करता है उसमें सुधार इसे इस्तेमाल करने की हमारी क्षमता को बढ़ा देता है। जो बात एलईडी लैंप के लिए लागू होती है वो निश्चित रूप से मानव शरीर और मस्तिष्क के लिए भी लागू होती है। तो योग लगातार इसी की खोज कर रहा है। तो कल्कि को
Is uh,
युग का अंत करने के लिए आना है,
to end the
अंधकार के युग का अंत करने के लिए आना है। देखिए, समय की प्रकृति ऐसी है कि किसी को इसे शुरू करने की जरूरत नहीं है, किसी को इसे खत्म करने की जरूरत नहीं है। यह वैसे भी गुजरता जाता है। आपके जीवन में चाहे कुछ भी ना हो, लेकिन समय बीत जाएगा, है ना? यह एक ऐसी चीज है जिसकी आपको गारंटी दी जा सकती है। अगर आपको कोई वरदान मिल जाए और आप अमर हो जाएं, तो आप अमर हो भी सकते हैं, लेकिन आप समय को गुजरने से नहीं रोक सकते, है ना? तो किसी को न तो युग की शुरुआत करने की और न ही युग का अंत करने की जरूरत है। बात बस इतनी है कि उन्होंने कहा कल्कि आएंगे, एक सफेद घोड़े पर सवार, पंख वाले। तो अगर घोड़े के पंख हैं तो वो काम का नहीं है। घोड़े के पास अच्छे पैर होने चाहिए। नहीं, क्या मैं कुछ गलत कह रहा हूं? घोड़े के पास चार अच्छे पैर होने चाहिए, तब वो एक बढ़िया घोड़ा होगा। जिस घोड़े के पंख हैं वो घटिया घोड़ा है। आया ना? तो जाहिर है वो सफेद घोड़े के बारे में रूपक के तौर पर बात कर रहे थे, न कि एक वास्तविक घोड़े के रूप में। यह बात प्रतीकात्मक है कि उजाला आएगा।
that
जब युग बीत जाएगा तो अंधकार चला जाएगा और उजाला आएगा और वो अंधकार को मिटा देगा।